Hey guys, welcome back to our YouTube channel sangeeta daily vlogs। स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल पे। सो फैमिली, यहाँ पे aanprasan हो रहा है जिसके लिए मैं रेडी हुई हूँ। एंड ये साड़ी मेरे हस्बैंड साउथ से लाए थे, तो इसे मैं एनिवर्सरी में वेयर करने वाली थी बट मैं नहीं की, तो इसे मैं अपने बाबू का aanprasan में वेयर की। एंड ये देख सकते हैं मेरा बाबू, आज मैं आप लोग को दिखा रही अपना बाबू, तो उसका aanprasan है, तो उसे मैं कान्हा बनाई हुई थी कृष्ण भगवान का रूप में, उसे मैं aanprasan करवाई उसका। तो देख सकते हैं मेरा बाबू कैसा लग रहा है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड मेरा लुक कैसा लग रहा है ये भी कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग अपना बाबू का फोटो शूट करवा रहे हैं। एंड गाइस, मेरा बाबू बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा था। एंड देख सकते हो कितना प्यारा और कितना क्यूट लग रहा है। आप लोग को कैसा लगा आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड इसका पूरा गेटअप मैंने ही की थी एंड मैं भी अपना अपना ही की थी। सो हम माँ बेटा <laughs> का जोड़ी कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताइएगा। एंड यहाँ पे फ़ोटो शूट करवाने के लिए मैं परेशान थी कि कोई भी एक फ़ोटो अच्छा से आ जाए, लेकिन नहीं आ रहा था। वो कभी ये टच कर रहा था, कभी वो छू रहा था, फिर भी काफ़ी पेशेंस रखा हो, तुरंत तो नहीं ख़राब किया कोई भी चीज़ को। तो यहाँ पे उसके दादू लिए हैं, यानी कि मेरे फादर इन लॉ। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसे, हम लोग यहाँ पे उसे बहला रहे हैं कि इधर देखो उधर देखो। एंड यहाँ पे मोर का पंख छूट गया था, तो मैं उसे यहाँ पे मोर का पंख लगा दी। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं दादू को बता रही हूँ कि नहीं पापा रहन, पापा बोल रहे नहीं रहने देगा, मैं बोली नहीं नहीं रहने देगा, वो थोड़ा लंबा करूंगी तो। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड मेरा लुक कैसा लग रहा है आप लोग प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड मेरा मेकअप कैसा लग रहा है। सो यहाँ पे हम साउथ का लुक लाने वाले थे बट नहीं हो पाया, टाइम कम था, तो साउथ वाले लुक में बहुत काफ़ी टाइम लगता है। सो मेरे से जितना जो हो पाया मैं की। एंड यहाँ पे मैं जो भी पहनी हूँ सारा गोल्ड का ज्वेलरी है मेरा ये अपना। तो मैं सोची कि चलो आज शुभ काम है तो उसे पहन लेना चाहिए शादी वाला। एंड मेरा बाबू को आप लोग देख सकते हो गाइस, आज के बाद मेरा बाबू हर ब्लॉग में आएगा, मैं इसे लाऊंगी। बस आज aanprasan के का ही इंतजार था, तो फाइनली aanprasan हो चुका मेरा बेटा का, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। एंड ये मेरी मदर इन लॉ, तो ये उनकी दादी है जो उनको गोदी ली है। तो इसको सबको एक एक करके गोदी ले रहे थे और फोटो क्लिक करवा रहे थे कि नहीं मुझे दो मुझे दो। बट मेरा बाबू परेशान था, कभी बांसुरी ले रहा था, कभी मटकी, कभी कुछ तो कुछ। यहाँ पे देख सकते हो कैमरा, <laughs> मेरा भाई कैमरा लिए हुआ था, तो वो बोल रहा था इधर देखो इधर देखो, बट ये देख ही नहीं रहा था। फिर यहाँ पे बहुत ज़्यादा ओवर साउंड हो रहा था, कोई बोल रहे थे इधर देखो, कोई बोल रहे थे इधर, जिसके वजह से मैं वॉइस ओवर मुझे करना पड़ रहा है, उसके लिए सॉरी। सो यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे ये रहा मटकी, तो मेरे का छोटे कान्हा यहाँ पे उसे सारा निकाल रहे हैं। मैं इसमें कॉटन डाली थी एंड इसके अंदर मिठाई वगैरह था, तो वो ऊपर में मैं नहीं रखी क्योंकि वो डायरेक्ट मुंह में लेता तो वो निकल जाता, इसके वजह से मैं ऊपर से हल्का कॉटन डाल देती जो अच्छा लुक आ सके।
एंड गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारा फ्रूट है, ढेर सारा मिठाई है। एंड भोग लगाने के लिए मैंने खीर, तड़का, राजमा का तड़का, काबली चना, कचौरी बना था, जो कि यहाँ पे रखने भूल चुके हैं, आप लोग देख सकते हो। तो नमकीन ये नहीं किए हैं, तो फिर किसी एक दिन नमकीन का ये किया जाएगा। फिलहाल जो भी मीठा है तो यहाँ पे उसको सबको ये रहे खिलाया जा रहा है। और ये रहे उसके मामा, तो ये मेरा भाई है, तो ये इसके मामा है, छोटे मामा, तो वो यहाँ पे इसका मुँह जूठी कर रहे हैं। एंड यहाँ पे देख सकते हो जो होता है ना कांसा का थाली, ग्लास, कटोरी ये मिला, एंड चांदी का चम्मच, कटोरी, ग्लास, तो ये सब उसके नानी घर से आया था। तो यहाँ पे उसका aanprasan हो रहा है। एंड देख सकते हो कितना ज़्यादा परेशान कर रहा है, खिलाने ही नहीं दे रहा था। वो खाने के लिए रेडी था, बट वो एक होता है ना उसके हाथ में जो लग रहा था वो उसी को तोड़ रहा था। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नमकीन का कुछ भी नहीं ला पाए हैं, तो देखते हैं किसी एक दिन अच्छा दिन देख करके। वैसे भी वन ईयर के बाद ही नमकीन खिलाएंगे, तो उसके लिए कोई टेंशन है नहीं। एंड यहाँ पे देख सकते हैं गाइस जितना भी सारा मिठाई था, ढेरों सारा मिठाई था, वो सबका थोड़ा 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 लगाना था। तो यहाँ पे मैं इसे खिला रही थी क्योंकि वो रहने नहीं दे रहा था, कभी ये उठा रहा कभी वो उठा रहा, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा परेशान करके रखा था सबको। एंड यहाँ पे पूजा वगैरह हो चुका था, थोड़ा बहुत इसके जो भी था, हम लोग पंडित वगैरह नहीं बुलाए थे, तो जो भी था हम लोग खुद से पूजा वगैरह किए हैं। एंड यहाँ पे उस, उसके मामा दही का टीका लगा रहे हैं, तो कोई भी शुभ कार्य में दही शुभ होता है, उसके वजह से यहाँ पे उसके मामा दही का टीका लगा रहे हैं। एंड यहाँ पे अभी उसके मामा दही का टीका वगैरह लगाने के बाद फिर मोली वगैरह हाथ में बांधेंगे। हम लोग के साइड मामा ही करते हैं, तो आप लोग के साइड कौन करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड ये देखिए उसकी नानी, तो ये मेरी माँ है रेड साड़ी में जो है, ये मेरा भाई और ये माँ है। तो मेरी माँ हेल्प कर रही थी कि ये करो, ऐसे करो, ऐसे करो। तो यहाँ पे उसका भी मोली बांधा जाएगा। एंड उसके बाद फिर उसे हम लोग सब दिख-, देखने को बोल रहे थे इधर कि इधर देखो, इधर देखो। सो देखिए यहाँ पे अब मोली वगैरह बांधने के बाद इसका होने स्टार्ट हो गया यहाँ पे aanprasan। तो मेरा भाई सबसे पहले इसे थोड़ा सा चटाता है दही एंड खीर। तो दही शुभ होता है, तो ये छोटा है तो अभी इसको ज़्यादा नहीं दिया जा रहा, तो सबसे पहले दही दिया गया एंड उसके बाद इसे खीर दिया गया। तो जैसे ही मुंह में दिया वो खुद खाने लगा, खुद चाटने स्टार्ट कर दिया। तो अब हो गया है six month three days, six month का हो ही गया था। तो अब हम लोग इसको खिलाएंगे, सेरेलैक्स वगैरह खिलाएंगे। तो फिलहाल अभी आप लोग एंजॉय करो aanprasan, जिसको मुजुठी भी बोला जाता है हम लोग के लैंग्वेज में। तो यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ से माँ लोग भी कुछ फ्रूट लेके आई थी एंड हम इसके डैडी भी लेके आए हुए थे। सो यहाँ पे मेरे इसके मामा, सबसे पहले इसके मामा हर एक चीज़ को खिलाते हैं, थोड़ा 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 थोड़ा, जितना भी मिठाई है हल्का फुल्का ऐसे ही नाम का, क्योंकि हम लोग के साइड खिलाया जाता है। यहाँ पे मिठाई लगभग थर्टी फाइव टोटल मिला के फोर्टी फाइव या कुछ ऐसे होंगे, मेरे को तो पता नहीं है। एंड गाइस कुछ छूट भी गया था, जिसके वजह से यहाँ पे इतना ही है। तो जो भी है, बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छे से पार हो गया। तो यहाँ पे हम लोग काफ़ी एंजॉय किए एंड मेरा बाबू भी काफ़ी एंजॉय कर रहा था। एंड गाइस ये दो घंटे के लिए बिल्कुल परेशान नहीं किया, जैसे ही दो घंटा वो फिर परेशान करना शुरू कर दिया। एंड वो जितना भी उसका माला वगैरह था वो बिल्कुल तोड़ चुका था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वो खुद से खा रहा है, चांदी की चम्मच से खिलाया जा रहा है उसे एंड वो खुद से खा रहा है मुँह में। तो ये देख सकते हो गाइस। तो फिर मैं बता रही थी यहाँ पे कि ये अब ज़्यादा ड्रेस रहने नहीं देगा, तो थोड़ा बहुत जल्दी जल्दी लेके एंड इसको खिला दो, क्योंकि फिर ये पूरा बिगाड़ देगा अपना हुलिया। फिर सो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, फिर मेरा भाई थोड़ा थोड़ा सबको ले करके खिला दिया। एंड मेरा बेटा क्रीम वाला जो था ना वो ज़्यादा इंटरेस्ट था उसको खाने में। तो देखिए वहाँ पे कैसे चाट रहा है, जैसे खिला जा रहा है पूरा मुंह फाड़ रहा था वो कि और मुझे चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हो एंड काफ़ी अच्छा लगा। सो आप लोग एंजॉय करो। एंड गाइस आप लोग के साइड कैसा होता है तो आप लोग कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। एंड मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरा कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। एंड गाइज मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। और हाँ गाइज आप लोग के साइड जो लोग भी मेरे वीडियो देख रहे हैं, जहाँ से भी देख रहे हैं, तो आप लोग कमेंट जरूर करिएगा ताकि मुझे पता चले कि आप लोग मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो। एंड आप लोग के साइड कैसा होता है वो भी कमेंट जरूर करिएगा। सो, फिलहाल अभी यहाँ पे देखिए मैं इसे बता रही हूँ कि ये क्रीम वाला है, इसे दो, देखो ये खाएगा। और सच में इसे क्रीम वाला दिए तो ये बिल्कुल इंटरेस्टेड था, तो बिल्कुल इंटरेस्टेड था वो खाने में एंड वो खा भी रहा था। सो गाइज मैं यहाँ पे वॉइस ओवर कर रही हूँ एंड मेरा बेबी यहीं पे खेल रहा है, तो मेरा ध्यान थोड़ा उसके तरफ भी जा रहा है कि कहीं से चोट ना लग जाए। सो आप लोग यहाँ पे देखिए वो कैसे खा रहा है, उसे काफ़ी इंटरेस्ट था खाने में, देख के लग रहा था कि नहीं वो अब खाना स्टार्ट करेगा। तो ये सब का प्लान मेरा ही था एंड मेरा प्लान कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। बिल्कुल किसी को नहीं पता था कि ये जो aanprasan का ये भी था तो इनके डैडी का था, बट ये लुक वगैरह जो भी था मेरा तो ये मैं खुद से की थी एंड मेकअप वगैरह जो भी था मैं खुद से की थी। एंड बेबी को कृष्ण भगवान बनाना था तो ये भी प्लान मेरा था। एंड यहाँ पे आ गए उसके दादू यानी कि मेरे फादर इन लॉ, तो यहाँ पे मेरे पापा जी इसको खिलाएंगे। तो सबको पानी भी थोड़ा थोड़ा पिलाते हैं। तो यहाँ पे देखिए एंड इसे गाइस बताऊं, सच बताऊं तो इसको यहाँ पे भूख लग गया था ये मोचुट्टी, तो बाद में सबसे पहले उस, उस बीच में इसको सब दूध भी पिलाना पड़ गया था हम लोग को। एक मिनट।
एंड उसके दादू यहाँ पे खिला रहे हैं, पानी भी पिला रहे हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे उसके मामा पानी पिलाएं, भूल गया था पानी पिलाने, तो पहले खिलाना और पिलाना पहले मामा ही करते हैं हमारे साइड, उसके बाद फिर कोई और करते हैं। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद दादू करेंगे, फिर दादी लोग करेंगी। तो वो सब आप लोग को ब्लॉग में आगे देखने को मिलेगा, तो आप लोग बने रहिए ब्लॉग पे। एंड गाइस आज का ब्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एंड जब भी मैं इसे देखती हूँ तो मेरे को लगता नहीं है कि हाँ सच में ऐसा हम लोग किए हुए थे। एक मेमोरी हो जाता है ना कि हाँ ऐसे ऐसे करो, तो आप लोग भी ऐसे करिए। सो गाइस हम लोग ज़्यादा हाई फाई तो कुछ नहीं करते हैं, तो जो भी करते हैं छोटा मोटा करते हैं, बट हाँ हमारे फैमिली में जितने लोग हैं हम लोग खुश रहने का बहुत कोशिश करते हैं। एंड गाइस हम लोग छोटा मोटा चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं। और जब से मेरा लड्डू गोपाल आ गया मेरे फैमिली में तो वो बहुत ज़्यादा ही खुशियाँ ले आए हैं। तो होता है ना एक छोटा सा बच्चा घर पे रहे तो वो तो खुशहाल हो ही जाता है ऑटोमेटिक। तो यहाँ पे इसके दादू यहाँ पे खिलाएंगे, आप लोग देखिए। फैन के वजह से खीर ऊपर में थोड़ा कड़ा हो गया था, तो मैं मेरे हस्बैंड यहाँ पे उसको चला दिए ताकि वो अंदर से होता है ना सॉफ्ट हो, सॉफ्ट वाला रहता है, गीला वाला, तो वो ऊपर आ जाए। उसके फिर देखिए ये कैसे खा रहा है दादू के हाथ से, पूरा मुंह फाड़े जा रहा है, खाने के लिए परेशान है। एंड यहाँ पे ये पानी बॉयल नहीं है तो ये कच्चा पानी है, तो हम लोग उसको ज़्यादा नहीं पिला रहे थे, तो हम लोग को बस नाम का बस दे दीजिए। लेकिन ये खा भी रहा था और पी भी रहा था, इसे अगर ज़्यादा क्वांटिटी में खिलाते तो ये खाता, बट मैं हम लोग को डर लग रहा था कि अंदर कर पाए या नहीं कर पाएगा, इसीलिए अभी हम लोग बहुत डर डर के ही दे रहे थे, बिल्कुल नाम का दे रहे थे। एंड इस aanprasan में इसके दादा दादी इसको चांदी का बाली दिए हैं, तो उसे मैं अपने लड्डू को पहना दी हूँ, आप लोग देख सकते हो। तो मैं गाइस अपने प्यार से मैं लड्डू ही बोलती हूँ। एंड ये आप लोग देख सकते हो इसकी दादी खिला रही है। एंड गाइस कौन क्या दिया है वो तो आप लोग को एक ब्लॉग में मैं ज़रूर दिखाऊंगी। एंड यहाँ पे इसकी दादी खिला रही है, आप लोग देख सकते हो। एंड वो खा भी रहा है काफ़ी अच्छे तरीके से। तो खिलाने के बाद फिर उसे एक बार धो दिया धो दिया जा रहा था चम्मच। एंड उसके बाद पानी ले रहे थे, तो ये आप लोग देख सकते हो। और मैं उसे तो खिलाने में ही परेशान थी, पता नहीं वीडियो शूट किए हैं तो पूरा नहीं आया है, कौन शूट किए हैं पता नहीं। गाइस इतना ज़्यादा भीड़ तब किसी को भी कैमरा दे दिए थे, और इतना भी कर पाई समझिए बहुत है, क्योंकि काफ़ी खाना भी बना। आज जिस दिन था ना aanprasan के दिन गाइस, मेरे मैं ही काबुली चना का तड़का बनाई थी अभी तीन के जी का, एंड राजमा का तड़का बनाई थी मैं ही बनाई थी, तो काफ़ी ज़्यादा काम हो गया था। एंड ब्लॉगिंग ब्लॉगिंग शूट तो सब कर देते बट बोलते कोई नहीं है, तो जैसे जिनको आया हो वैसा शूट किए, तो इसे इग्नोर करिएगा, अच्छे से उतना नहीं आया उसके लिए सॉरी। एंड यहाँ पे अब देखिए वो खिला लिए, एंड उसके बाद दादा दादी के बाद उसके पापा खिलाएंगे।
यानी कि उसके डैडी खिलाएंगे, फिर मैं खिलाऊंगी, उसके बाद फिर उसके नानी वगैरह जो भी होते हैं एक एक करके आते जाते खिलाते जाते हैं। अगल वाले अगल बगल के ढेर सारे लोग आए थे तो उन लोग को भी आगे ब्लॉग में दिखेगा। एंड गाइस एक वीडियो में जितना कैप्चर होगा मैं करूँगी, नहीं तो फिर मैं सेकंड पार्ट में डालूंगी। एंड ये है गाइस मेरी फुआ सास, तो ये काफ़ी अच्छी है, इतनी अच्छी है ना गाइस, इतनी प्यारी है, क्या ही बताऊँ, बिल्कुल मेरी नानी की जैसी है, मेरी अपनी नानी की जैसी। तो ये बहुत अच्छी है एंड काफ़ी हेल्प करती है सब चीज़ में, और बताती भी ये ऐसे नहीं ऐसे करो, ऐसे नहीं ऐसे करो। तो हम लोग को डांट भी रही थी, प्यार वाला डांट रही थी कि बाबू को ऐसे ही बिना कपड़ा का रखी हो। एंड अभी का टाइम एक हो गया था गाइस, तो जिसके वजह से आ, बोल रही थी कि खाली बॉडी है उसको ये लहर लग जाएगा ये वो, तो हम लोग बोल रहे थे हाँ हो गया, तो जिसके वजह से हम लोग बहुत जल्दी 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 फटाफट फटाफट किए। तो देखिए यहाँ पे उसकी बुआ दादी खिला रही है, तो ये देखिए उसकी ये बुआ दादी, इनको हम लोग काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं। जब ये चली जाती तो पूरा घर खाली लगता है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी है, बहुत ही प्यारी है। सो आप लोग देखिए। एंड हाँ गाइस प्लीज़ आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा एंड लाइक भी करिएगा, शेयर भी करिएगा।